स्वागत है आपका technicalsarthi YouTube चैनल पर। दोस्तों, अगर आप YouTube पर वीडियोस बनाते हैं और कहीं से भी म्यूजिक डाउनलोड करके अपने वीडियो में यूज़ कर लेते हैं, तब म्यूजिक ओनर आपके वीडियो पर copyright claim दे देता है। अब इस copyright claim को हम अपनी वीडियो से कैसे remove कर सकते हैं, इसका जो पूरा प्रोसेस है वो मैं आपको इस वीडियो में प्रैक्टिकल करके दिखाने वाला हूं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको नया आने वाला वीडियो सबसे पहले मिल सके, क्योंकि मैं इस चैनल पर इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो अपलोड करता रहता हूं।
यहाँ पर सर्च बॉक्स में हमें YouTube studio लिख के सर्च कर लेना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें YouTube studio वाला फर्स्ट वाले लिंक पर ही क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने हमारा YouTube studio का होम पेज कुछ इस प्रकार का हमें दिखाई देगा। यहाँ पर हमें कंटेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे YouTube channel पर जितने भी वीडियो होंगे वो हमारे सामने शो हो जाएंगे।
दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे इस वीडियो पर copyright claim आया हुआ है। यहाँ पर हम फिल्टर में जाके भी फिल्टर कर सकते हैं। यहाँ पर हमें copyright claim वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आपके जितने भी वीडियो पर copyright claim आया हुआ होगा वो यहाँ पर शो कर देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर केवल एक ही वीडियो दिखाई दे रहा है, क्योंकि मेरे केवल एक ही वीडियो पर copyright claim आया है। यहाँ पर copyright claim को ओपन करने के लिए उस पर कर्सर ले जाते ही सी डिटेल्स वाला ऑप्शन आ जाता है। हमें यहाँ पर सी डिटेल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉपीराइट समरी एंड स्टेटस। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपके वीडियो पर copyright claim आने से आपके चैनल पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा जो वीडियो है अभी भी पब्लिक है, यानी कि कोई भी देख सकता है। यहाँ पर हमें इसे नीचे स्क्रॉल करना है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने एक म्यूजिक यूज किया था। यहाँ पर ये म्यूजिक का आइकन भी दिख रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने कितनी सेकंड तक इस म्यूजिक को अपने वीडियो में यूज किया है। दोस्तों, यहाँ पर हॉर्स म्यूजिक लिमिटेड ने हमें copyright claim दिया है। यहाँ पर उस कंपनी का नाम भी दिख रहा है जिसने हमें copyright claim दिया है।
वीडियो से copyright claim हटाने के लिए हमें
दोस्तों यहाँ पर हमें सेलेक्ट एक्शन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम उस पर्टिकुलर पार्ट को ट्रिम भी कर सकते हैं, सॉन्ग को रिप्लेस कर सकते हैं और या फिर सॉन्ग को म्यूट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको रिप्लेस सॉन्ग वाले ऑप्शन पर क्लिक करके copyright claim को remove करके दिखाऊंगा। यहाँ पर हमें रिप्लेस सॉन्ग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद हमें यहाँ पर हमें ऑडियो लाइब्रेरी में कुछ फ्री म्यूजिक दिख जाएंगे। हम यहाँ पर इनको प्ले करके देख लेंगे।
मुझे ये फर्स्ट वाला ही काफ़ी अच्छा लगा तो मैं इसे अपने वीडियो में ऐड वाले बटन पर क्लिक करके ऐड कर दूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मैंने म्यूजिक ऐड किया है वो ऐड हो गया है। इसके बाद हमें केवल सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद एक नया डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, रेडी टू रिप्लेस सॉन्ग। यहाँ पर हमें सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें इस पेज को क्लोज कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे वीडियो में चेकिंग प्रोसेस स्टार्ट हो गया है। इसमें कुछ टाइम लगेगा, उसके बाद हमारे वीडियो से copyright claim remove हो जाएगा। कुछ देर में आपके वीडियो से copyright claim remove हो जाएगा। यहाँ पर लगभग पंद्रह मिनट के बाद मैंने ये स्क्रीनशॉट लिया था, जिसमें आप देख सकते हैं कि मेरे वीडियो से copyright claim remove हो गया है। दोस्तों आप भी कुछ इसी प्रकार से अपने वीडियो से copyright claim को रिमूव कर सकते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछें। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.